Subscribe now.
कहानी का आगाज़ एक छोटे गांव से होता है, जहां सरसब्ज़ खेत, शफाफ नदियां और बड़े बड़े दरख्त हर जानिब मौजूद हैं। गांव की फ़ज़ा दिन के वक्त बिल्कुल आम सी होती, लेकिन जैसे ही शाम होती, खौफ और पुरअसरार का माहौल फैलने लगता। लोग इस वक्त घरों में कैद हो जाते, दरवाज़े और खिड़कियां बंद कर लेते। इन्हें हमेशा रात को एक अजीब आवाज़ें और साया महसूस होता, जैसे कोई छुपा हुआ वजूद इन पर नज़र रखे हुए हो। इसी गांव में आसिम नामी एक नौजवान था, जिसे पुरअसरार चीज़ों का खोज लगाने में दिलचस्पी थी। वो हमेशा से लोगों की बातों पर यकीन नहीं रखता था, ख़ास तौर पर रात के साए के बारे में। इसने फ़ैसला किया कि वह ख़ुद इस राज़ को तलाश करेगा और मालूम करेगा कि रात के अंधेरे में आखिर क्या होता है। एक दिन जब पूरा गांव ख्वाब खरगोश में गुम था, आसिम ने अपनी जैकेट पहनी, एक टार्च और पुराना खंजर लिया और जंगल की तरफ चल पड़ा। रास्ते में इसे अजीब सी आवाज़ें सुनाई देने लगी, जैसे कोई इसके पीछे चल रहा हो। इसका दिल तेज़ी से धड़कने लगा, लेकिन इसने खुद को संभाला और आगे बढ़ता गया। जितना वो आगे बढ़ता गया, उतनी ही आवाज़ें बढ़ती गईं। अचानक इसे अपने सामने एक साया नज़र आया। वो रुक गया क्योंकि इस साए की पीत कुछ ऐसी थी कि आसिम का दिल दहल सा गया। साया बतदरीज इसके करीब आने लगा और आसिम ने अपनी जगह से हिलना बंद कर दिया। जब साया इसके करीब आया तो इसने महसूस किया कि वो कोई इंसान नहीं बल्कि मखलूक है, जिसके बड़े बड़े सुर्ख आंखें थीं और एक गहरा स्याह जिस्म जो मुकम्मल अंधेरे में छुपा जाता। आसिम ने अपनी टार्च रोशन की और जब रोशनी ने इस साए को छुआ तो वो चीख मारकर पीछे हटा। इसी लम्हे आसिम को एक धीमी आवाज़ सुनाई दी।
जैसे कोई कह रहा हो, ये हमारी दुनिया है और तुम यहाँ क्यों आए हो? आसिम ने खौफ से कांपते हुए पूछा, तुम कौन हो? इस मखलूक ने जवाब दिया, हम रात की मखलूक हैं, वो जो इंसानों के साए में रहते हैं और इनके ख्वाबों में दाखिल होते हैं। जब रात गहरी हो जाती है तो हम निकल आते हैं और इन्हें अपने करीब बुलाते हैं। आसिम को एहसास हुआ कि ये कोई आम मखलूक नहीं है, बल्कि रात के अंधेरे का एक सायादार वजूद है, जिसका मकसद सिर्फ खौफ फैलाना नहीं, बल्कि गांव के लोगों को अपनी ताकत से काबू में रखना है। आसिम ने सोचा कि अब इसे वापस जाना चाहिए, लेकिन वो बहुत ज़्यादा खौफज़दा था और इस मखलूक ने इसे जाने नहीं देना। आसिम ने अपनी हिम्मत जमा की और खंजर को मजबूती से थामे रखा। इसने सोचा कि शायद ये साया रोशनी से भी ज़्यादा कमज़ोर हो जाए। जैसे ही आसिम ने खंजर को अपनी टार्च की रोशनी के साथ साए की तरफ बढ़ाया, साया चीखने लगा और धुएं की मानिंद गायब सा हो गया। आसिम तेज़ी से वापस भागा और गांव पहुंचकर लोगों को ये कहानी सुनाई। इसके बाद से लोगों ने हमेशा शाम के बाद अपने अपने घरों में रहने की आदत को अपना लिया और अब से हर कोई शाम के वक्त अपने घरों में महदूद होकर रह जाता है और रात के वक्त अपने बच्चों को भी घरों में रहने की हदायत करता है।
Subscribe our channel for more videos.